Hello friends, welcome to my channel. Free Fire के Rank match में जब से ये Revival Point का सिस्टम आया है, फ्री फायर का Rank match एक मजाक बन के रह चुका है। एक बंदा पीक पे, दूसरा हैंगर पे, तीसरा ग्रेवयार्ड पे, चौथा बंदा केप टाउन पे, ऐसे करके हमारे टीममेट्स Rank match में गेम खेल रहे हैं। अब कुछ बंदे तो ऐसे हैं जो आओ देख रहे हैं ना ताओ जाकर सीधा रश कर रहे हैं और मर जा रहे हैं। उनके टीममेट्स उसको रिवाइव कर रहे हैं, फिर से जाकर रश करेंगे, फिर से मर जाएंगे, फिर रिवाइव करेंगे। बस ऐसा ही Rank match में चलता रहता है। और जो कुछ अच्छे बंदे बेचारे जो अच्छे से खेलना चाहते हैं वो तो खेल ही नहीं पाते। इससे सबसे ज़्यादा नुकसान ESports PLAYER को हुआ है जो टूर्नामेंट खेलते हैं, क्योंकि अब टूर्नामेंट और Rank match में काफ़ी अंतर हो चुका है।
हैं।
पहले इतना अंतर नहीं था, जैसे कि गन एट्रीब्यूट्स वगैरह कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें थी जो कि टूर्नामेंट में नहीं होती है और जो Rank match में होती है। लेकिन अब तो Rank match में Revival Point है और टूर्नामेंट में तो Revival Point होता ही नहीं है। अब यहाँ पे क्या होता है, टूर्नामेंट में आप टीम स्ट्रेटेजी बना के खेलते हो, आप टीम मिल के खेलती है, आपकी साथ में टीम रहती है, उस तरीके से आप खेलते हो एक टीम में। लेकिन Rank match में क्या है, सभी बंदे अलग अलग, को कहाँ जा रहा है और ना प्रैक्टिस हो पा रही ना कुछ। अब उनको प्रैक्टिस करने के लिए वो क्या करें, जिनको टूर्नामेंट खेलना है या फिर ESports PLAYER बनना है, वो लोग कहाँ प्रैक्टिस करें? क्या कस्टम बनाएंगे? कस्टम भी बनाएंगे तो क्या वो वैसे प्लेयर उनको आ पाएंगे? क्योंकि पहले थोड़ी बहुत प्रैक्टिस हो जाती थी यहाँ पे Rank match खेलने के लिए। अगर आप कोई भी ESports PLAYER है, अगर वो बनना चाहता है तो वो Rank match खेल के यहाँ पे वो प्रैक्टिस कर सकता था। लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है जब से Revival Point का सिस्टम आया है। और फ्री फायर के लगभग सभी प्लेयर को Revival Point पसंद नहीं है, खास करके Rank match में। और जिन बंदों के पास स्कोर नहीं होती है उनके लिए तो ये मतलब किसी काम का ही नहीं है, क्योंकि स्कोर जब तक नहीं होती है, क्योंकि एक बंदा आपकी बात मानता नहीं है, जो रेंडमली आता है वो आपकी बात मानेगा नहीं। अगर रिवाइव कर भी सकता होगा तब भी रिवाइव नहीं करेगा। तो बात करते हैं कि क्या Revival Point अभी अपडेट के बाद जो आज हमारा अपडेट आ रहा है उसके बाद हटने वाला है। अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और जो घंटे वाला बटन है उसको दबा के ऑल पे सेट कर दो। मैं आपके लिए फ्री फायर से रिलेटेड हर एक वीडियो लाते रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। बात करते हैं Revival Point की, क्या अपडेट के बाद Revival Point हटने वाला है? तो इसका जवाब है नहीं, Revival Point अभी अपडेट के बाद नहीं हटने वाला है। खास करके Rank match में भी शायद ये रहेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट किया जा रहा है, जो कि आपको मैं स्क्रीन पे बता रहा हूँ, पढ़ के बता देता हूँ कि क्या होगा। तो ये डिफिकल्ट इसको क्या जाएगा रिवाइव करना। तो reviving teammates view the revival point is not as challenging as hope if it would be. We are raising the difficulty of capturing the revival point to make sure each revive in the battle royale comes with a cost. तो मतलब ये चाहते हैं कि Revival Point उतना आसान नहीं हो रिवाइव करना। तो इसका थोड़ा सा देखो क्या करना है चेंजेस, इसमें क्या चेंजेस हो रहे हैं वो बता देता हूँ। यहाँ पे time to capture revival point time बढ़ा दिएगा, तैंतीस सेकंड आपको यहाँ पे कैप्चर करके रखना पड़ेगा Revival Point को, पहले चौदह सेकंड रखना पड़ता था। इसके बाद Revival Point का कूल डाउन टाइम पहले एक सौ पचास सेकंड था, लेकिन अब एक सौ अस्सी सेकंड कर दिया जाएगा, नहीं क्योंकि Revival Point अगर आप एक बार यूज़ कर लेते हो तो उसके एक सौ अस्सी सेकंड बाद फिर से वो यूज़ होने में आएगा। उसके बाद अगर Revival Point पर गेम की बात करें तो पहले नौ रिवाइवल पॉइंट्स होते थे हर एक गेम में, लेकिन अब एक मैप में सिर्फ आठ ही Revival Point होने वाले हैं। इसके अलावा फिलहाल में Revival card का भी कुछ पता नहीं चला है कि एक कार्ड कितने का होगा या फिर कितने कॉइन्स में मिलने वाला है, क्योंकि अभी फ़िलहाल में चार कॉइन्स में एक कार्ड मिल रहा था, चार टोकन में एक कार्ड मिल रहा था। हो सकता है कि कार्ड में भी थोड़ा सा उसकी प्राइस बढ़ा दे, छः या सात टोकन में एक कार्ड मिले। तो कार्ड का तो अभी फ़िलहाल में पता नहीं चला है कि कार्ड हटाएंगे या फिर कार्ड रहने वाला है या फिर कार्ड की प्राइस बढ़ाएंगे। तो कार्ड का फिलहाल में पता नहीं चला, लेकिन Revival Point का आपको मैंने बता दिया है। वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और आपके क्या विचार है इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।